सुंदर स्त्री बाद में शूर्पणखा निकली, सोने का हिरन बाद में मारीच निकला, भिक्षा मांगने वाला साधु बाद में रावण निकला। लंका में तो निशाचर लगातार रूप ही बदलते दिखते थे। हर जगह भ्रम, हर जगह अविश्वास, हर जगह शंका। लेकिन बावजूद इनके जब लंका में अशोक वाटिका के नीचे सीता माँ को राम नाम की मुद्रिका मिलती है तो वो उस पर विश्वास कर लेती हैं। वो मानती हैं और स्वीकार करती हैं कि इसे प्रभु श्री राम ने ही भेजा है। जीवन में कई लोग आपको ठगेंगे, कई आपको निराश करेंगे, कई बार आप भी संपूर्ण परिस्थितियों पर संदेह करेंगे, लेकिन इस पूरे माहौल में जब आप रुककर पुनः किसी व्यक्ति, प्रकृति या अपने ऊपर विश्वास करेंगे तो रामायण के पात्र आप बन जाएंगे। प्रभु श्री राम और माँ सीता केवल आपको विश्वास करना ही तो सिखाते हैं। माँ कठोर हुई, लेकिन माँ से विश्वास नहीं छूटा। परिस्थितियां विषम हुई, लेकिन उसके बेहतर होने का विश्वास नहीं छूटा। भाई भाई का युद्ध देखा, लेकिन अपने भाइयों से विश्वास नहीं छूटा। लक्ष्मण को मरणासन देखा, लेकिन जीवन से विश्वास नहीं छूटा। सागर को विस्तृत देखा, लेकिन अपने पुरुषार्थ से विश्वास नहीं छूटा। वानर और रीछ की सेना थी, लेकिन विजय पर विश्वास नहीं छूटा। और प्रेम को परीक्षा और वियोग में देखा, लेकिन प्रेम से विश्वास नहीं छूटा। भरत का विश्वास, विभीषण का विश्वास, सबरी का विश्वास, निषाद राज का विश्वास, जामवंत का विश्वास, अहिल्या का विश्वास, कौशलपुर का विश्वास, और इस विश्वास पर हमारा आपका अगाध विश्वास। सच बात यही है कि जिस दिन आपने ये विश्वास कर लिया कि ये विश्व आपके पुरुषार्थ से ही खूबसूरत बनेगा, उसी दिन ही आप राम बन जाएंगे और फिर लगभग सारी परिस्थितियां हनुमान बनकर आपको आगे बढ़ने में लग जाएंगी। यहाँ हर किसी की रामायण है, आपकी भी होगी, जिसमें आपके सामने सब है, रावण, शंका, भ्रम, असफलता, दुख। बस आपको अपनी तरफ विश्वास रखना है, आपका राम तत्व खुद उभर कर आता जाएगा। सभी को अपने जीवन का संघर्ष स्वयं करना पड़ता है।
आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी तो कृपया लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। साथ ही आप लोग इस वीडियो में मेरे साथ बने रहे, इसके लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद और जय हिंद दोस्तों।